Divided droplets in another liquid. यानी कि अगर बात किया जाए तो कह रहा है if a mixture of two immiscible or partially miscible liquid is shaken, a coarse dispersion of one liquid in another is obtained which is called emulsion. यानी मैं ये बात कह सकता हूँ, कह रहा है कि अगर हम क्या करें बेटा, कह रहा है अगर बात किया जाए ये हमारा क्या होता है, मिक्सचर होता है टू इमिसिबल या पार्शियली मिसिबल, यानी पूरी तरीके से हमारा मिक्सअप नहीं होता, ठीक है, लिक्विड होता है जिसको हम सेक करके इसको हम मिलाते हैं, बनाते हैं। कह रहा है एक coarse dispersion of one liquid in another is obtain is called क्या बोलोगे बेटा, emulsion. यानी हम ये बात कर सकते हैं एक लिक्विड को दूसरे लिक्विड में मिलाते हैं जो कि पूरी तरीके से हमारा मिसिबल हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है बेटा, ठीक है, पूरी तरीके से हमारा इमिसिबल भी हो सकता है या पार्शली मिसिबल भी हो सकता है। इसी को हम क्या बोलते हैं, emulsion. ये हमारा क्या होता है, generally one of the two liquid in water. क्या होते हैं बेटा, ऐसे होते हैं क्या, लिक्विड इन वाटर होते हैं जो कि हमारे क्या होते हैं, emulsion दो तरीके के होते हैं। एक oil dispersed in water, oil oblique करके इस तरीके से इंटरफेस जो दिखाया जाता है, हमने बताया था बेटा, इस तरीके से बताया था ऑयल इन वाटर टाइप, या हम बोल सकते हैं water dispersed in oil, water in oil, ठीक है। इस तरीके से ऑयल डिस्पर्स्ड इन वाटर का मतलब क्या हुआ, ऑयल हमारा डिस्पर्स फेज है, वाटर हमारा डिस्पर्सन मीडियम है। वाटर डिस्पर्स्ड इन ऑयल का मतलब ये हुआ वाटर हमारा डिस्पर्स फेज है, फेज है और ऑयल, ऑयल हमारा क्या है, डिस्पर्सन मीडियम, ठीक है, जो कि हमारा ये दिख रहा है ऑयल इन वाटर, यहाँ पर इस तरीके से दिया गया है। एक हमारा ऑयल इन वाटर है, दूसरा हमारा क्या है बेटा, वाटर इन ऑयल है, ठीक है। इस तरीके से हमारा ये दिख भी रहा है फिलहाल, आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर कहने का मतलब डिस्पर्सन मीडियम वाटर है और यहाँ पर डिस्पर्सन मीडियम क्या है मेरा, ऑयल है, ठीक है, ऑयल है। आगे बात करते हैं, इसमें हम बात करेंगे बेटा, कह रहे हैं अगर in first system, first system का मतलब क्या हुआ, ऑयल इन वाटर, यानी पहले वाले की बात कर रहा है। अगर हम ऑयल इन वाटर के बारे में बात किया जाए तो क्या कह रहा है, water act as dispersion medium, ये बात हम लोग कर चुके हैं। इसका एग्जाम्पल जो होगा क्या होगा बेटा, emulsion ऑफ मिल्क की बात कर लिया जाए और वैनिशिंग क्रीम की बात कर लिया जाए, ये हमारे एग्जाम्पल हैं। कह रहे अगर ये मिल्क की बात किया जाए तो liquid fat is disperse in water, liquid fat जो होता है हमारा वाटर में डिस्पर्स्ड होता है, ठीक है। कह रहा है इन, अ, कह रहा है कि in second system, second system की बात किया जाए तो ये ऑयल जो होता है वो हमारा क्या होता है, यानी इस वाले में हमारी बात करना चाह रहा है कि वाटर इन ऑयल की बात कर रहा है। इसमें क्या होगा, सेकंड वाले की अगर मैं बात करूं, सेकंड सिस्टम की अगर बात किया जाए तो जो हमारा डिस्पर्सन मीडियम होता है वो हमारा क्या होता है, ऑयल होता है बेटा, ठीक है, और वाटर हमारा डिस्पर्स फेज होता है। अगर इस, इसका एग्जाम्पल की बात किया जाए तो इसका एग्जाम्पल होगा बटर एंड क्रीम की बात करते हैं, ठीक है। तो ध्यान देना, बटर एंड क्रीम हमारा एग्जाम्पल है क्या बेटा, वाटर इन ऑयल का एग्जाम्पल है। और हमारा जो इस तरीके से हमारा कौन है, मिल्क की बात किया जाए और वेनिसिंग क्रीम की बात किया जाए तो ये हमारा कौन सा इमल्सन है, वा-, अ, क्या, ऑयल इन वाटर। और ये दूसरा वाला कौन है, वाटर इन ऑयल। ठीक, आगे बात करते हैं। कह रहा है कि अगर मैं इमल्सन की बात करूँ तो जो इमल्सन होता है वो हमारा क्या होता है, ऑफ ऑयल इन वाटर की बात की जाए तो ये हमारा कैसा होता है, अनस्टेबल होता है। और कभी-कभी क्या होता है, ये सेपरेट हो जाता है दो लेयर में, अनस्टैंडिंग, यानी कि इस तरीके से अगर छोड़ दिया जाए इसको तो दो लेयर में क्या हो जाता है, इस तरीके से अलग हो जाता है। यानी मैं ये बात कह चक-, कह सकता हूँ कि ये हमारा इस तरीके से सेपरेट ना हो, ऑयल इन वाटर की केस की बात चल रही है, तो हम क्या करते हैं, फॉर स्टेबलाइजेशन की बात अगर किया जाए तो स्टेबलाइजेशन के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, तीसरे, अ, क्या कहते हैं कंपोनेंट को हम लोग क्या कर लेते हैं, मिला लेते हैं। तो वो तीसरा एल-, अम, कंपोनेंट जो होता है उसको हम एक नाम देते हैं इमल्सीफाइंग एजेंट। क्या नाम देते हैं बेटा, इमल्सीफाइंग एजेंट। यानी मैं stabilization of emulsion, stabilization of emulsion के लिए थर्ड कंपोनेंट, तीसरे कंपोनेंट को भी हम लोग क्या कर लेते हैं, मिला देते हैं, जिसे हम क्या नाम देते हैं, इमल्सीफाइंग एजेंट नाम देते हैं बेटा। ठीक है, कह रहा है द इमल्सीफाइंग एजेंट की अगर बात किया जाए, कह रहा है ये करता क्या है बेटा, ये हमारा एक इंटरफेशियल फिल्म बना देता है बिटवीन सस्पेंडेड पार्टिकल एंड क्या मीडियम, यानी कि डिस्पर्स फेज और डिस्पर्सन मीडियम के बीच में इंटरफेशियल फिल्म बना देता है। कह रहा है इसमें अगर बात किया जाए तो प्रिंसिपल इमल्सीफाइंग एजेंट की अगर मैं बात करूं किसके लिए, ऑयल इन वाटर के लिए, याद करना पड़ेगा बेटा, यानी ऑयल इन वाटर की बात कर रहा है, ऑयल इन वाटर इन पहले वाले की बात कर रहा है। इसमें जो हमारा मुख्य, अ, प्रिंसिपल, अ, सॉरी इमल्सीफाइंग एजेंट होगा वो क्या क्या होगा, एग्जाम्पल आपको बेटा याद करना होगा। याद करने के लिए इस तरीके से एग्जाम्पल कौन कौन सा होगा, protein, gum, natural and synthetic soap. ये हमारा कौन होगा बेटा, इमल्सीफाइंग एजेंट होगा, किसमें, ऑयल इन वाटर में। अगर मैं दूसरे वाले की बात किया जाए, वाटर इन ऑयल की बात किया जाए, तो इसका इमल्सीफाइंग एजेंट क्या होगा, इसकी बात अगर हम कर लें तो ये इसके लिए क्या होगा, metal salt of fatty acid, long chain alcohol and lamp black. ये हमारा किसका इमल्सीफाइंग एजेंट होगा, किसका बेटा, वाटर इन ऑयल वाले का। ठीक है, और ये protein, gum, natural and synthetic soap, ये हमारा कोई किसका होगा, ऑयल इन वाटर। ठीक, इसमें थोड़ा कंफ्यूजन है बेटा, oil in water, water in oil में थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, हल्का सा थोड़ा सा रुक करके इसको थोड़ा सा समझिएगा बेटा। ठीक है, आगे फिलहाल हम बात करेंगे क्योंकि इतना वक्त नहीं होता।
Emulsion can be diluted with any amount of dispersion, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, मैं ये कहना चाह रहा हूँ इमल्सन को हम डाइल्यूट कर सकते हैं, ठीक है, any amount of dispersion medium का मतलब जो भी डिस्पर्सन मीडियम है, यानी दूध में अगर पानी को मिलाते चले जाओ तो जाहिर सी बात है, ठीक है, उस तरीके से वो हमारा इमल्सन ही रहेगा। वही बात कहना चाह रहा, डाइल्यूट अगर करना चाहो तो डाइल्यूट हम कर सकते हैं। On the other hand dispersed liquid when mixed form its separate layer, the droplets in emulsion are often negatively charged. यहाँ से इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसकी बात हम करेंगे, ठीक है। हमें ये कहना चाह रहा है बेटा कि जो हमारा ड्रॉपलेट्स होते हैं इमल्सन के, वो जनरली कैसे होते हैं, निगेटिव चार्ज होते हैं, ठीक है, जिनको हम प्रेसिपिटेट कर सकते हैं इलेक्ट्रोलाइट के द्वारा, ठीक है। वही बात कह रहा है the droplets in emulsion are often negatively charge, ठीक है। इस तरीके से इमल्सन में निगेटिवली चार्ज होते हैं जिनको हम प्रेसिपिटेट कर सकते हैं इलेक्ट्रोलाइट के द्वारा, ठीक है। और ये इमल्सन कौन, इसका मतलब ये हुआ ये इमल्सन की प्रॉपर्टी में आ गया। अगर मैं बात करूं तो इमल्सन हमारा ब्राउनियन मोमेंट भी शो करता है, टिंडल इफेक्ट भी शो करेगा, ठीक है बेटा। ये यानी कोलाइडल की प्रॉपर्टी जो भी है वो हमारा इमल्सन क्या कहते हैं इस तरीके से शो करता है, ठीक है। Emulsion can be broken into constituent liquid by, ठीक है। अच्छा, इसको हम क्या कर सकते हैं, इमल्सन में जो अगर ऑयल इन वाटर या वाटर इन ऑयल है, दोनों को अलग कर किया जा सकता है कॉन्स्टिट्यूएंट को बाई हीटिंग के द्वारा, फ्रीजिंग के द्वारा, सेंट्रीफ्यूजिंग के द्वारा। यानी गर्म कर दिया जाए बेटा, फ्रीज कर दिया जाए या हम सेंट्रीफ्यूज कर दें तो दोनों कंपोनेंट क्या हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं, ठीक है। ये हमारा क्या कहते हैं इस तरीके से इमल्सन हमारा बेटा क्या हुआ, कंप्लीट हुआ। अब लोग हम लोग थोड़ा सा ये पॉइंट लास्ट पॉइंट है इस चैप्टर का, ठीक है। हम बात करेंगे कोलाइड अराउंड अस, यानी कि कोलाइड हमारे चारों तरफ कैसे हैं, क्या है, वो कोलाइड कैसे हमारे, अ, लाइफ को किस तरीके से प्रभावित करते हैं, यानी हमारे लाइफ में कोलाइड का क्या रोल है हम लोग जानते भी नहीं, जबकि डेली इस्तेमाल करते हैं इसका। कह रहे मोस्ट ऑफ द सब्सटेंस, जैसे कि अगर मैं कहूँ come across in our daily life are colloid. हमारे जीवन में जो भी हमारा सब्सटेंस ज़्यादातर इस्तेमाल करते हैं वो हमारे क्या हैं, कोलाइड हैं। जैसे कि मील बी ईट, यस मांस हम खाते हैं बेटा, सॉरी मील्स की अगर बात किया जाए, भोजन जो हम खाते हैं बेटा। कह रहे क्लॉथ की बात किया जाए, कपड़े पहनते हैं बेटा, ये सब हमारा वुडन फर्नीचर की बात किया जाए, ये सब जो हम इस्तेमाल करते हैं। कह रहे the house we live, the newspaper we read largely compo-, composed of colloid, यानी ये सारी चीज़ें जनरली किसके हो, क्या हैं बेटा, ये कोलाइड ही हैं, ठीक है, जो भी हमने बात किया। आगे हम बात करते हैं, वो कह रहा है following are the interesting and noteworthy worthy example of the colloid की अगर बात किया जाए तो ये सारे हमारे थोड़ा सा इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल हैं कोलाइड के, इसके बारे में बात करते हैं हम लोग बेटा। अगर हम इस तरीके से बात करें कह रहा है कि blue colour of sky, yes, ठीक है, अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए कि ब्लू कलर ऑफ स्काई ये जो है ये किसकी वजह से है, तो एक वर्ड आप बताओगे किसकी वजह से, स्कैटरिंग की वजह से। क्या बताओगे? स्कैटरिंग। और ये हमारी स्कैटरिंग क्या चीज़ हो रही है, कैसे स्कैटरिंग हो रही, क्यों हो रही है, क्या कोलाइडल सोल्यूशन है, तभी तो बात कर सकते हैं। ठीक है, अभी मैं इसके पहले बात करके आया हूँ, ज़्यादा बातें नहीं करूँगा, हमारा लास्ट टॉपिक है बेटा ये dust particle along with the water, यानी डस्ट पार्टिकल जो हैं वो हमारे वाटर के साथ जो भी हैं बेटा वो हमारे क्या होते हैं, एयर में सस्पेंडेड फॉर्म में हैं, जो कि हमारे क्या करते हैं, स्कैटर करते हैं ब्लू लाइट को। ठीक है, कह रहा है which reacts our eyes and sky looks blue to us, यानी कहने का मतलब ये है डस्ट पार्टिकल जो वाटर के साथ सस्पेंडेड है एयर में वो ब्लू लाइट को स्कैटर करते हैं और ज-, जिसकी वजह से ये हमारा आसमान जो है, स्काई जो है, वो हमारा हमें कैसे दिखता है, ब्लू कलर दिखता है। आइए दूसरा एग्जाम्पल हम आपको देते हैं बेटा। अगर हम दूसरे एग्जाम्पल की बात करें तो फॉग, मिस्ट एंड रेन की बात करते हैं। फॉग की बात किया जाए, मिस्ट की बात किया जाए तो कह रहे हैं when a large mass of air containing dust particle cooled below the dew point, the moisture from the air condensed surface, these particles forming the fine droplets. These droplets being colloidal in the nature continue to float in the air from the form to mist or fog. यानी कहने का मतलब ये है कि जो ये ड्रॉपलेट्स होते हैं ये कोलाइडल नेचर के होते हैं और ये हमारे क्या होते हैं बेटा, एयर में फ्लोट करते हैं और ये हमारे क्या बनाते हैं, फॉग बनाते हैं, मिस्ट बनाते हैं। ये बातें अभी मैं आपको पढ़ाऊंगा बेटा, ठीक है, इन्वायरमेंटल केमिस्ट्री में इसको बा-, इसके बारे में थोड़ा अच्छे से बात करूंगा, इसलिए मैं आगे बढ़ जा रहा हूँ। कोलाइड की बात करूं जो कि हमारा इस तरीके से पहली बार नाम आया, कोलाइड सॉरी क्लाउड की बात किया जाए, सॉरी क्लाउड, यस बादल की बात कर रहा है, ये हमारा क्या है बेटा, क्लाउड एरोसॉल है, having small droplets in water suspended in air. Cloud जो होता है वो हमारा क्या है, किसके एग्जाम्पल होगा, एरोसॉल का, जबकि हम ये बता चुके हैं बेटा हैविंग स्मॉल ड्रॉपलेट्स, इसमें, अ, क्लाउड में, बादल में होता क्या है, छोटे-छोटे ड्रॉपलेट्स होते हैं पानी के, जो कि हमारे हवा में क्या होते हैं, एयर में सस्पेंडेड होते हैं। करें जब भी कभी भी इनका क्या होता है बेटा, कंडेंसेशन होता है, ठीक है, इन द अपर एटमॉस्फेयर, ये कोलाइडल पार्टिकल ड्रॉपलेट्स जो होते हैं वो वाटर के जो ड्रॉपलेट्स होते हैं वो ग्रो करते हैं, ठीक है, और बड़े-बड़े हो जा साइज में हो जाते हैं, और ये हमारा क्या कहते हैं इस तरीके से, ठीक है, रेन, बारिश के रूप में इस तरीके से हमें ये दिखाई पड़ते हैं। और ये इसकी वजह क्या है, कंडेंसेशन ही है। और इसकी, अ, अगर अब बात किया जाए ये कैसे होता है, ये कह रहा है रेनफॉल जो होती है occurs when two oppositely charge cloud meet. ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये आपके लिए हो सकता है नया हो। कह रहा है कि जब हम, अगर आपसे इस तरीके से कहा जाए कि बारिश क्यों होती है, तो आप एक वर्ड में बोल सकते हैं कि जब दो अपोजिट चार्ज अ, क्या होते हैं, क्लाउड, बादल जो होते हैं मिलते हैं, तो वहाँ पर क्या होता है, न्यूट्रलाइजेशन होता है, और न्यूट्रलाइजेशन होने के बाद वो कोलाइड के फॉर्म में नहीं रह पाएँगे और वो हमारे सेटल डाउन होंगे नीचे, और जब नीचे गिरेंगे तो ये बारिश के रूप में ही गिरेंगे, और एक कंडेंसेशन भी बोल सकते हैं आप। ठीक, आगे बात करते हैं। फिलहाल अगर मैं इस तरीके से बात करूँ तो एक पॉइंट हमारा ये भी है कि अगर मुझे आर्टिफिशियल बारिश करवानी हो बेटा, ठीक है, यानी अगर मैं ये कहूँ कि अगर मुझे आर्टिफिशियल रेन करवानी है तो हम क्या करें, इसका मतलब ये बात है कि अगर अपोजिट चार्ज मिल जाते हैं तो कंडेंसेशन इस तरीके से न्यूट्रलाइजेशन के द्वारा कंडेंस होकर के एज ए, अ, रेनफॉल होती है। तो ये बात हम कह सकते हैं कि अगर आर्टिफिशियल रेन हमें करवानी हो, ठीक है, तो हम क्या करें कि इलेक्ट्रीफाइड सैंड को या spraying a sol carrying charge opposite to one on cloud, uh, from an aeroplane, यानी एरोप्लेन के जरिए हम क्या करें, ठीक है, इलेक्ट्रीफाइड सैंड के पार्टिकल या क्या कहते हैं इस तरीके से सॉल के charge particle opposite, oppositely charge के पार्टिकल क्लाउड के कंपेयर में एरोप्लेन से स्प्रे करवा दें, तो ये क्या हो जाएगा बेटा, इस तरीके से प्रेसिपिटेशन हो जाएगा। यानी इसका मतलब ये एक बात मैं कह सकता हूँ कि rain is the, uh, resultant of precipitation, यानी न्यूट्रलाइजेशन, चार्ज न्यूट्रलाइज हो जाएगा और इस तरीके से प्रेसिपिटेट कोगुलेशन की बात कर सकते हैं, ठीक है, इसकी वजह से ही बारिश होती है। ये सारी बातें ऊपर इस तरीके से फिलहाल दी गई है, हमने इस तरीके से बात कर लिया है सारी बातें। आइए हम लोग आगे बात करते हैं। फूड, अ, आर्टिकल्स जैसे मिल्क, बटर, हलवा, आइसक्रीम, फ्रूट जूस, ये सब के सब हमारे क्या हैं, कोलाइड होते हैं बेटा, ठीक है। ये सारी बातें कुछ नहीं है, आगे बढ़ते हैं बेटा। ब्लड की बात करते हैं तो ब्लड भी हमारा क्या होता है, कोलाइड होता है। कह रहा है it is a colloid, colloidal solution होता है, कह रहा है ऑफ एन एल्ब्यूमिनॉइड सब्सटेंस, ठीक है बेटा। ये हमारा ब्लड जो होता है कोलाइडल सोल्यूशन होता है, एल्ब्यूमिन प्रोटीन होती है ना, उसी से बना है, एल्ब्यूमिनॉइड सब्सटेंस होता है। कह रहा है सेप्टिक एक्शन, ये थोड़ा सा आपको समझने वाला है। सेप्टिक एक्शन जो होती है, ठीक है बेटा, ये एलम की किसकी वजह से होती है, फेरिक क्लोराइड सोल्यूशन की वजह से, sorry septic action of alum और फेरिक क्लोराइड सोल्यूशन की जो, अ, क्या कहते हैं सेप्टिक एक्शन दोनों की जो होती है इज ड्यू टू कोगुलेशन की बात किया जाए, blood forming the clot and stop the further bleeding. यानी इस तरीके से मैं कह सकता हूँ, जब कभी भी आप क्या कहते हैं बेटा, ठीक है, दाढ़ी बनवाने जाते होंगे या बाल कटवाने जाते होंगे तो लास्ट में देखिए थोड़ा सा लगता है काफ़ी ज़्यादा, ठीक है, जो हल्का सा इस तरीके से क्या कहते हैं स्टोन टाइप का होता है जो लगाते हैं बेटा, ठीक है, वो क्या कहते हैं, क्या होता है, वो एलम होती है, फिट-, फिटकरी होती है बेटा, ठीक है। वही बात कहना चाह रहा है, चाहे फेरिक क्लोराइड सोल्यूशन की बात कर लिया जाए, चाहे एलम की बात कर लिया जाए, जब कभी भी इस तरीके से कहीं पर भी कट जाता है, उसको लगाया जाता है, तब क्या हो जाता है, ब्लड का कोगुलेशन हो जाता है, ठीक है बेटा, और कोगुलेट हो जाएगा तो ब्लड हमारा क्या होगा, ब्लीडिंग हमारी क्या हो जाएगी, स्टॉप हो जाएगी, ये बात कहना चाह रहा है, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि ब्लड भी हमारा क्या है, कोलाइड है, और हमारा ये सेप्टिक, अ, सॉरी, एलम और फेरिक क्लोराइड ये हमारे क्या करते हैं, कोगुलेटिंग एजेंट बोल सकते हैं हम, ठीक है।
आगे बात करते हैं, हम सॉइल की बात करते हैं। <coughs> सॉरी, फर्टाइल सॉइल की अगर मैं बात करूं तो जो फर्टाइल सॉइल होता है वो क्या होता है, कोलाइडल इन द नेचर होता है, और जिसमें जो ह्यूमस होता है, ह्यूमस आप लोगों ने बायो में पढ़ा होगा, ये एज ए प्रोटेक्टिव कोलाइड की तरीके काम करता है, ठीक है। फर्टाइल सॉइल क्या होता है, कोलाइडल नेचर में होता है, और जो ह्यूमस होता है वो एज ए प्रोटेक्टिव कोलाइड के तरीके काम करता है। On account of colloidal nature soil absorb moisture and nourishing material, ठीक है बेटा, ये सारी बातें हो गई। अब हम बात करेंगे फार्मिंग, फॉर्मेशन ऑफ डेल्टा की बात किया जाए कि जो डेल्टा बनता है बेटा, ठीक है, डेल्टा की बात किया जाए तो जो हमारा ये डेल्टा जो होता है, ठीक है, जहाँ पर नदियों का पानी का जब संगम बनता होता है, मिलता है, नदी, अ, समुद्र का पानी नदी का पानी, तो इस तरीके से क्या होता है, सी वाटर रिवर वाटर, तो वहाँ पर क्या होता है, प्रेसिपिटेशन होगा, और प्रेसिपिटेशन के बाद क्या होता है, डेल्टा का फॉर्मेशन हो जाता है। आइए हम लोग बात कर लेते हैं, थोड़ा सा एक वर्ड है, हल्का सा पॉइंट है इसमें, बाग-, आगे बात करते हैं। कह रहा है river water is a colloidal solution of clay. जो रिवर वाटर होता है वो कोलाइडल सोल्यूशन होता है किसका बेटा, क्ले का। क्ले का कोलाइडल सोल्यूशन कौन होता है, रिवर वाटर होता है। और जब इसकी मुलाकात होती है सी वाटर से, क्या होती है बेटा, इसकी मुलाकात होती है किससे, सी वाटर से, तो कह रहा है एक नंबर ऑफ इलेक्ट्रोलाइट, ठीक है, sea water containing a number of electrolyte, sorry sea water जो रखता है वो नंबर ऑफ इलेक्ट्रोलाइट रखता है। जब when river water mix with sea water, जब हमारा रिवर वाटर जो होता है सी वाटर से मिलता है बेटा, तब हमारा क्या होता है, यहाँ पर electrolyte present in the sea water coagulate the colloidal solution of clay resulting in its deposition with the formation of delta. Yes, ये बात मैं बात, बात कर चुका बेटा कि जो रिवर वाटर होता है सी वाटर से मिलेगा, तो जो इलेक्ट्रोलाइट होगा हमारा क्या कहते हैं सी वाटर में, वो हमारे कोलाइडल सोल्यूशन ऑफ क्ले को यानी कि कोलाइड को क्या करेगा, क्या करेगा बेटा, प्रेसिपिटेट कर देगा। और प्रेसिपिटेट करने के बाद ये क्या हो जाएगा, डिपॉजिट हो जाएगा, डिपोजिशन हो जाएगा, और डिपोजिशन के बाद ये क्या बना लेगा, डेल्टा का फॉर्मेशन कर लेगा, ठीक है। यानी कि मैं एक बात बोल सकता हूँ कि ये हमारा जो डेल्टा बनता है it is the resultant of precipitation, ठीक है। यस, आगे बात करते हैं हम लोग एप्लीकेशन ऑफ कोलाइड की बात करते हैं। और कोलाइड का एप्लीकेशन हम कहाँ करते हैं, ये तो हमारा, अ, ये हमने इससे पहले जो बताया ये सारे हमारे क्या हैं, ठीक है, अ, क्या कहते हैं, कोलाइड अराउंड अस की बात किया था मैंने। अब हम एप्लीकेशन ऑफ कोलाइड की बात करेंगे। सबसे पहले अगर बात कर लूँ बेटा तो एक पॉइंट हमारा यही इंपॉर्टेंट हो जाता है, कोलाइड का इस्तेमाल हम इंडस्ट्री में करते हैं, ठीक है। कैसे इंडस्ट्री में करते हैं, सबसे पहले हम बात करेंगे इलेक्ट्रिकल प्रेसिपिटेटर की बात किया जाए तो इलेक्ट्रिकल प्रेसिपिटेटर की तरीके हमारा क्या होता है बेटा, इस तरीके से हमारा कोलाइड काम करता, सॉरी इलेक्ट्रिकल प्रेसिपिटेटर की तरीके ऑफ स्मोक की अगर बात किया जाए तो इसका इस्तेमाल हम करते हैं। कैसे, आइए हम लोग बात करते हैं।
आप लोगों को मालूम होगा बेटा कि जो स्मोक होता है, धुआं होता है जो, वो हमारा क्या होता है, कॉलोइडल सोल्यूशन होता है, किसका, सॉलिड पार्टिकल का, of carbon, arsenic compound, dust ETC in air. ये बात हम बता चुके हैं, एरोसॉल की बात किया था हमने। कह रहा है कि, अ, द स्मोक की बात किया जाए, smoke it comes out from the chimney, जो स्मोक हमारा चिमनी से आता है, निकलता है बेटा, उसको हम बात कर सकते हैं। कह रहा है is lit, uh, led through a chamber containing the plates having a charge opposite, yes, ठीक है, that carried out by smoke particle. यानी ये बात मैं कह सकता हूँ कि जो स्मोक हमारा इंडस्ट्री से या चिम क्या कहते हैं इस तरीके से निकलता है चिमनी के थ्रू, उसमें हम क्या करते हैं, हाई वोल्टेज का हम क्या करते हैं बेटा, कह रहा है कि इसमें हम क्या करते हैं बेटा, इसमें हम क्या करते हैं कि अपोजिट चार्ज का हम क्या कर देते हैं, प्लेटें लगा देते हैं, ठीक है, जो कि हमारे स्मोक को क्या कर देगा, प्रेसिपिटेट कर देगा। वही बात कहना चाह रहा है कि अब the particles on coming in contact with these plate, जो भी पार्टिकल हमारे इस प्लेट के कॉन्टैक्ट में आएँगे वो हमारे, वो अपने चार्ज को क्या कर देंगे, लॉस कर देंगे, और लॉस करने के बाद प्रेसिपिटेट हो जाएँगे, और जब प्रेसिपिटेट हो जाएँगे तो वो प्रेसिपिटेट जो होंगे वो हमारे सेटल डाउन हो जाएँगे, नीचे बैठ जाएँगे, ठीक है, कहाँ पर, चैम्बर, अ, क्या कहते हैं, चिमनी के चैम्बर के फ्लोर में। यानी पार्टिकल्स की बात किया जाए, अगर मैं पार्टिकल्स की बात करूँ तो particle thus settle down on the floor of chamber, ठीक है, यानी इसका मतलब ये बात मैं कह सकता हूँ प्रेसिपिटेटर इज कॉल्ड, अच्छा द प्रेसिपिटेटर इज कॉल्ड क्या बोलोगे बेटा, बेटा कॉटरल प्रेसिपिटेटर। ये आप लोगों ने उसमें पढ़ा होगा, इकोलॉजी में, बायो में भी पढ़ा होगा बेटा। ये हमारा इस तरीके से यहाँ पर फिगर में दिया भी है, कॉटरल स्मोक प्रेसिपिटेटर। इसमें आप ध्यान दीजिए, ये हमारा स्मोक है बेटा, इसको कॉन्सेप्ट समझ लो, ज़्यादा कुछ थ्योरेटिकल पर ध्यान देने की बात नहीं है। स्मोक इस तरीके से इस चिमनी में, चिमनी में आई, आने के बाद यहाँ पर क्या कहते हैं, इस तरीके से यहाँ पर क्या होता है, हाई वोल्टेज का इलेक्ट्रोड लगा होता है बेटा, ठीक है, थर्टी थाउजेंड वोल्ट का या मोर की बात कर रहा है। और इसमें जो प्लेटें लगी हुई हैं इस तरीके से यहाँ की अगर बात किया जाए तो इसमें अपोजिट चार्ज होगा, और अपोजिट चार्ज होने के बाद ये क्या होगा, प्रेसिपिटेट हो जाएगा। ये प्रेसिपिटेट है, इस तरीके से यहाँ पर आपको दिखाया गया प्रेसिपिटेटेड एस, ठीक है, ये हमारा इस तरीके से यहाँ प्रेसिपिटेट होकर के जम जाएगा, और जो हमारी एयर निकलेगी चिमनी के थ्रू वो फ्री फ्रॉम कार्बन पार्टिकल, और ये हमारी क्या होगा, गैस फ्री फ्रॉम क्या होगा, कार्बन पार्टिकल, यानी कार्बन पार्टिकल से ये गैस हमारी क्या होगी बेटा, फ्री होगी, ठीक है। आइए हम लोग आगे बात करते हैं। दूसरा एग्जाम्पल अगर हमारा बात किया जाए तो इस्तेमाल कहाँ करते हैं हम, हम क्या पढ़ रहे थे बेटा, हम एप्लीकेशन की बात कर रहे थे, एप्लीकेशन हम कहाँ करते हैं बेटा। दूसरा एप्लीकेशन की अगर बात किया जाए, प्यूरिफिकेशन ऑफ ड्रिंकिंग वाटर, ठीक है, यानी हम ये बात कह सकते हैं कि ड्रिंकिंग वाटर के प्यूरिफिकेशन की बात किया जाए, हम प्यूरिफिकेशन में करते हैं वाटर के प्यूरिफिकेशन में, जिससे कि वो पानी पीने के लायक हो जाए।
ये बात मैं कह सकता हूँ कि वाटर जो हमारा नेचुरल सोर्स से ऑब्टेन होता है उसमें कुछ सस्पेंडेड इम्प्योरिटीज़ होती हैं बेटा, ठीक है। तो हम उसमें क्या करते हैं, एलम को मिला देते हैं, ठीक है, फिटकरी को मिला देते हैं, तो वो हमारा क्या करता है, सस्पेंडेड जो पार्टिकल होते हैं, इम्प्योरिटीज होती हैं, उसको कोagulate कर देता है और वो चीज़ नीचे सेटल डाउन हो जाती, बैठ जाती है और वो ड्रिंकिंग, वो वाटर जो होता है फिट फॉर ड्रिंकिंग, ड्रिंकिंग के लिए क्या हो जाता है, फिट हो जाता है। नहीं, मैं ये बात कह सकता हूँ water obtained from natural source containing suspended impurities, alum, alum को अगर मिला दिया जाए तो ये हमारा क्या होगा, कोगुलेट कर देगा सस्पेंडेड इम्प्योरिटीज़ को और ये हमारा क्या हो जाएगा, वाटर क्या होगा बेटा, फिट हो जाएगा फॉर ड्रिंकिंग के लिए, पर्पज़ के लिए, ठीक है। इस तरीके से हम बात कर सकते हैं। ये बातें हमने कर लिया बेटा। अब हम थोड़ा सा बात करेंगे मेडिसिन के बारे में बात करेंगे, यानी मेडिसिन में भी हम एज ए हम बात कर सकते हैं कि ये एप्लीकेशन होता है किसका, कोलाइड का। यहाँ तक कि अगर बात किया जाए मेडिसिन की, अगर बात किया जाए most of the medicine are colloidal in the nature. ज़्यादातर मेडिसिन हमारी कैसी होती है बेटा, कोलाइडल नेचर की होती हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूँ तो अर्गायराल एक हमारी क्या कहते हैं इस तरीके से मेडिसिन है, कह रहा है एक सिल्वर साल होती है जिसका इस्तेमाल हम कहाँ करते हैं, आई लोशन में। याद रखना बेटा, एक क्वेश्चन इस तरीके से है। अर्गायराल जो होता है इसमें सिल्वर साल होता है और ये क्या होता है, ये इसका इस्तेमाल कहाँ पर किया जाता है, आई लोशन में किया जाता है, ठीक है। इस तरीके से हम बात कर सकते हैं, आई लोशन में भी इसका इस्तेमाल हम करते हैं, ठीक। दूसरी बात अगर हम बात करें तो कोलाइडल एंटीमनी जो भी है इसका इस्तेमाल हम कालाजार, कालाजार, ठीक है, क्यूरिंग में किया जाता है, यानी इंजेक्शन, ठीक है। कोलाइडल गोल्ड का भी इस्तेमाल हम कहाँ करते हैं बेटा, इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन में भी करते हैं, यानी आईएम टाइप के जो इंजेक्शन होते हैं इसका इस्तेमाल उसमें हम क्या करते हैं, कोलाइडल गोल्ड का इस्तेमाल करते हैं। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया की बात कर लिया जाए तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया की अगर बात किया जाए, an emulsion is use for stomach disorder, यानी कि ये बात कह सकते हैं कि मिल्क ऑफ मैग्नीशिया एक इमल्सन है जिसका ये, अ, कहता है, अ, इसका इस्तेमाल कहाँ किया जाएगा, स्टमक डिसऑर्डर यानी एसिडिटी में भी इस्तेमाल किया जाता था, फिलहाल अब नहीं किया जाता। ये बात हम आपको केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ में पढ़ा चुके हैं बेटा। आगे बात करते हैं, colloidal medicine are most effective because they have the large surface area, यानी ये बात मैं कह सकता हूँ कि जो कोलाइडल मेडिसिन होती है उस वो ज़्यादा इफेक्टिव होता है, क्यों? क्योंकि इसकी सरफेस एरिया क्या होती है बेटा, ज़्यादा होती है। एंड ईजिली इमल, अ, क्या है बेटा, एसिमिलेटेड, और ये बड़ी आसानी से क्या कर दी जाती है, एसिमिलेट कर दी जाती है, ठीक है। इस तरीके डाइजेशन, अ, क्या कहते हैं, एब्जॉर्प्शन, एसिमिलेशन आप लोगों ने बायो में पढ़ा होगा, ठीक है। आगे बात करते हैं, आगे हम बात करेंगे टैनिंग की बात करते हैं बेटा, ठीक है। टैनिंग में अगर बात किया जाए, एनिमल हाइड्स जो होते हैं वो कोलाइडल नेचर के होते हैं, ठीक है। जब कभी भी हम क्या करते हैं, हाइड की बात किया जाए, खाल की बात किया जाए, ठीक है, which has positively charge, ठीक है, जो हमारी खाल होती है वो पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल होती है बेटा, ऐसे बोल सकते हैं, पार्टिकल रखते हैं, जिसको हम क्या करते हैं, सोक करते हैं, डुबोते हैं किसमें बेटा, टैनिन में। और जो कि टैनिन हमारा कैसा होता है, निगेटिवली चार्ज होता है। बस वही पॉजिटिव निगेटिव का ही खेल है, पूरी तरीके से समझ में आ जाना चाहिए। टैनिन पर निगेटिव और हाइड पर, खाल पर हमारा क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है। वही बात कह रहा है कि इसमें भी क्या होता है, म्यूचुअल कोगुलेशन होता है। जब भी म्यूचुअल कोगुलेशन होगा बेटा, म्यूचुअल कोगुलेशन के बाद क्या होगा, this result in the hardening of the leather. इस, इस वजह से हमारा लेदर क्या हो जाएगा, हार्ड हो जाएगा, ठीक है। कि this process of this, uh, process is termed as tanning. इसी को हम क्या नाम देते हैं, टैनिंग नाम देते हैं, टैनिन, ठीक है। इसी को हम बोलते हैं टैनिंग भी बोलते हैं। यानी मैं बात कर सकता हूँ कि हाइड को या इस तरीके से हार्डनिंग ऑफ लेयर को ही, सॉरी हार्डनिंग ऑफ लेदर को ही हम क्या नाम देते हैं, टैनिंग, ठीक है, टैनिंग, ठीक। एक पॉइंट और भी है, क्रोमियम साल्ट का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। क्रोमियम साल्ट का भी इस्तेमाल किया जाता है किसके जगह पर, in place of tannin. Tannin के जगह पर क्रोमियम साल्ट का भी इस्तेमाल हम कर सकते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसका मतलब क्रोमियम साल्ट भी हमारा एज ए निगेटिव चार्ज के तरीके काम करता होगा, ठीक है। आइए हम बात करते हैं क्लीनिंग एक्शन ऑफ सोप। इसके बारे में तो बात करना ही, ठीक है बेटा, गलत है आपके लिए। क्यों? क्योंकि ये सब बातें बहुत अच्छे तरीके से हमने पढ़ाया है बेटा, cleaning action chemistry in life में। आइए आगे बात करते हैं फोटोग्राफिक प्लेट फिल्म की बात किया जाए तो फोटोग्राफिक प्लेट की अगर बात किया जाए, ठीक है, फिल्म की बात किया जाए, इसको इस्तेमाल बनाया जाता है by the, by coating और emulsion of light sensitive silver bromide की बात कर रहा है। इन जिलेटिन की बात किया जाए, सिल्वर ब्रोमाइड याद रखना, ठीक है, over glass plates celluloid film का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। इस तरीके से हम बात कर सकते हैं, फोटोग्राफिक फिल्म को भी बनाने में भी हम इस्तेमाल करते हैं। कह रहे रबर इंडस्ट्री की बात किया जाए बेटा, तो रबर इंडस्ट्री में क्या किया जाए, क्या बता-, बात किया जाए, लेटेक्स हमने बताया था बेटा, ठीक है। लेटेक्स जो होता है वो क्या होता है, कोलाइडल सोल्यूशन होता है, ठीक है, रबर का, व्हिच हैव निगेटिवली चार्ज, जिस पर हमारा क्या होता है बेटा, निगेटिव चार्ज होता है। अच्छा, इससे पहले वाली अगर हम बात करें बेटा तो हाइट पर क्या होता है, पॉजिटिवली चार्ज होता है, और हमारे क्या कहते हैं इस तरीके से रबर पर निगेटिवली चार्ज होगा। Rubber is obtained by the coagulation of latex. Latex की अगर, अगर मैं क्या कर दूं बेटा, कोगुलेशन कर दूं तो हमारा क्या मिल जाएगा, इस तरीके से रबर, रबर मिल जाएगा, ठीक है। अब हम बात करेंगे इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट की बात किया जाए, अरे यार ये सब बातें आपको हम कर चुके हैं। पेंट की बात किया जाए बेटा, पेंट, इंक, सिंथेटिक प्लास्टिक की, रबर की बात किया जाए, ग्रेफाइट, लुब्रिकेंट, सीमेंट, ये सारे के सारे हमारे क्या हैं बेटा, कोलाइडल सोल्यूशन हैं, ठीक है। Thanks for watching this video, please like and subscribe बेटा, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे कि कोई भी वीडियो हम अपलोड करें तो वो आप तक आसानी से पहुंच सके।